देश भर में नवरात्रि की धूम है। आज सुबह से ही मंदिरों में भक्तों का तांता लगा हुआ है। मंदिरों में भक्त माता की जयकारे लगा रहे हैं, पूजा अर्चना कर रहे हैं। जहां हरियाणा के झज्जर में पहले दिन माता भीमस्वरी देवी मंदिर में आरती की गई है और ये छह तस्वीरें जो देश के अलग अलग कोने से हैं, जहां दिल्ली के छतरपुर मंदिर के अंदर माता रानी की आरती उतारी जा रही है। वहीं अगर बात की जाए कर्नाटक में, तो कर्नाटक के अंदर भी दुर्गा परमेश्वरी मंदिर के अंदर भक्तों का तांता लगा है, जो माता रानी की एक झलक पाने के लिए कतारों में लगे हुए हैं, माता रानी की पूजा अर्चना करने के लिए कतारों में लगे हुए हैं। वहीं तीसरी तीसरी तस्वीर हरियाणा के मनसा देवी मंदिर की है, जहां पर भी माता रानी की पूजा अर्चना की जा रही है। भक्त वहां पर भी लाइन में लगे हैं और अपनी बारी का इंतजार कर रहे हैं कि कब हमारी बारी आई, कब माता रानी की पूजा करे, कब माता रानी से अपनी मनोकामना मांगे। वहीं अगर चौथी तस्वीर की बात की जाए तो चौथी तस्वीर असम के मां कामाख्या मंदिर की है, जहां पर बड़ी संख्या में श्रद्धालु हर दिन पहुंचते हैं। लेकिन नवरात्र चूंकि खास है तो इस दौरान बड़ी संख्या वहां पर भक्तों की देखने को मिलती है, जब पूरे देश के कोने-कोने से मां कामाख्या के मंदिर में श्रद्धालु आते हैं, भक्तगण आते हैं, माता रानी की पूजा अर्चना करते हैं। वही पांचवी तस्वीर उत्तर प्रदेश की है, मनसा देवी मंदिर की है, जहां पर भी एक लंबी कतारें भक्तों की लगी है और पूजा अर्चना की जा रही है। वही छठी तस्वीर जम्मू कश्मीर श्री माता वैष्णो देवी की है, जहां पर हर दिन एक रेला सा लगता है भक्तों का। लेकिन चूंकि नवरात्र है तो नवरात्र में बेहद उत्साह भक्तों के अंदर दिखाई दे रहा है और माता की जयकारों से पूरा वातावरण, पूरा जम्मू कश्मीर और पूरा भारतवर्ष गुंजायमान है। जो पूरे देश के उत्साह को दिखा रही है कि किस तरीके से पूरे देश में नवरात्र का पूजा अर्चना चल रही है, माता रानी की पूजा अर्चना चल रही है। और हमारे साथ पंडित सौरभ त्रिपाठी भी जुड़ चुके हैं। पंडित जी, सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत स्वागत है ANB NEWS पे और नवरात्र की आपको ढेर सारी शुभकामनाएं।
नमस्कार।
आज नवरात्र का पहला दिन और देश भर के मंदिरों से ऐसी तस्वीरें सामने आ रही है जहां भक्तों में उत्साह तो है, लेकिन माता रानी के जयकारों से पूरा जो माहौल है वो भक्ति में और पूरा माहौल जो है माता रानी के जयकारों से गुंजायमान हो चुका है।
जी, आज अश्विन मासे शारदीय नवरात्र प्रथम दिवस नवरात्र का प्रारंभ हो गया है, जिसमें सब संपूर्ण भारत के अपितु विश्व के भी लोग इंतजार करते हैं माता का।
जी। जी। जी।
इस बार माता रानी पालकी में सवार होके आ रही हैं और उसके फल स्वरूप आप कलह ना करके शांति से सौहार्द मनाकर घर में पूजा पाठ करें तो धन लाभ का योग इस बार की शारदीय नवरात्रि में बन रहा है।
जी।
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 पंडित जी, एक बार फिर से आपसे जानना चाहेंगे, एक बार पहले भी आप हमसे जुड़े थे, हमने पूछा था आपसे कि घट स्थापना का शुभ मुहूर्त क्या है, कलश स्थापना का शुभ मुहूर्त क्या है, और लोग ना केवल अब घरों में पूजा अर्चना करते हैं बल्कि वो घरों में पूजा अर्चना करने के बाद भी मंदिरों में जाते हैं, मंदिरों में अपनी बारी का इंतजार करते हैं कि कब हमारी बारी आई, माता की एक झलक मिली और उनकी पूजा करें।
जी, घट स्थापना के देखिए तीन मुहूर्त हैं।
जी।
प्रातः छह बज के बीस मिनट से सुबह सात बज के बीस मिनट तक।
जी।
फिर दूसरा मुहूर्त है दस बज के अड़तालीस मिनट से दोपहर तीन बज के चौदह मिनट तक।
जी।
और इन, इन दोनों मुहूर्त में अगर व्यक्ति नहीं कर पाता है तो साय का एक मुहूर्त है चार बज के बारह मिनट से नौ बज के तेरह मिनट रात्रि में, इनमें घट स्थापना कर सकते हैं।
जी। जी।
आप कलश ले लें, जल ले लें, आम का पत्ता ले लें और माटी के ऊपर रख के गणेश जी की प्रतिमा भी एक रख लें और एक नौ दुर्गा माता की प्रतिमा रख के उनको चुनरी लाल पीली जो भी आपकी इच्छा हो उसको धारण करा के चंदन, तुलसी का पात्र, फूल और थोड़ा मिष्ठान करके आप कलावा रख के माता रानी का जो है आप आह्वान करके उनका स्वागत कर सकते हैं पूरे नौ दिन के लिए।
जी। जी।
जी।
जी बिल्कुल पंडित जी, और रिद्धि सिद्धि के दाता गणपति जी को बोला जाता है। और जब हम कोई भी शुभ काम करते हैं तो गणपति जी की पूजा अर्चना करते हैं। तो इन नवरात्र में आ, कुछ भक्त होते हैं जो सीधे माता रानी की पूजा अर्चना करते हैं और कुछ भक्त होते हैं जो सबसे पहले गणपति जी की पूजा अर्चना करते हैं, फिर उसके बाद माता रानी को जो है माता रानी की आराधना करते हैं।
जी जी देखिए, जो श्री गणेश जी प्रथम पूज्य हैं और वो उनका नाम ही ले लेना आवश्यक है।
जी पंडित जी। जी। जी।
अब ये तो नौ पर्व, नौ दिन, नौ दुर्गा के लिए हैं, लेकिन गणेश जी का आह्वान करके कोई कार्य करते हैं तो वह कार्य निर्विघ्न रूप से संपन्न हो जाता है।
जी। जी। जी।
और गणेश जी की प्रारंभ करके फिर देवी जी दुर्गा माँ का करने के बाद आप शंकर जी की भी पूजा करें, क्योंकि एक परिवार है, ये संयुक्त परिवार है ये है।
जी।
जब तीनों को सम्मिलित होकर करेंगे तो आपको पूर्ण रूपेण फल प्राप्त होगा।
जी।
जी।
पंडित जी, आज पहला दिन नवरात्रि का है, चूंकि घट स्थापना भी होती है, कलश स्थापना भी होती है, लेकिन पहला दिन माँ शैलपुत्री के नाम होता है। तो माँ शैलपुत्री की पूजा अर्चना में क्या खास करना चाहिए, किस तरह के वस्त्र पहनने चाहिए और कौन से मंत्र का जप करना चाहिए?
जी, प्रथम शैलपुत्री, इस दिन जातक पवित्र होके स्नान ध्यान करके पीला फूल मिल जाए और चावल भी हो तो उसको पीले रंग से रंग लें और पीले रंग का वस्त्र धारण करके पीले आसन में आप बैठकर, क्योंकि पीला वस्त्र बृहस्पति का है, माता जी को आप प्रथम दिन बहुत प्रसन्न होती हैं, तो आप पीले रंग का उपयोग करके पीले रंग का कनेर का फूल मिल जाएगा आपको, उसको आप चढ़ाएं और कोई भी भोग लगाएं तो उसमें हल्दी डाल दें और प्रथम अध्याय और नहीं पाठ कर पा रहे हैं तो तीन है, देव देवी कवच है, सिद्धि कुंज का स्त्रोतम है, उसका पाठ करके वो भी नहीं कर पा रहे हैं तो देवी के बारह नाम आप पढ़ लें तो भी आपको पूर्ण रूपेण फल प्राप्त होगा।
जी। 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 जी।
जी।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया पंडित जी हमारे साथ जुड़ने के लिए और हमारे दर्शकों को बताने के लिए कि आज नवरात्र के पहले दिन उनको किस तरीके से पूजा अर्चना करनी है, किस तरीके से घटी स्थापना करनी है और घटी स्थापना का शुभ मुहूर्त क्या है।